हाय एवरीवन, उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज मैं जा रही हूँ सैद धारा तो हम निकल चुके हैं, अभी रास्ते में हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी और गर्मी से मुझे इतनी ज़्यादा प्यास लग गई। काफ़ी टाइम हो गया था घर से निकले हुए। तो हमने यहाँ पे बोतल लिया और पानी पिया और ये लकड़बग्गा मुझे बोलने लगा, बस कर, पानी पीते पीते भी वीडियो बना रही है और लोग देख रहे हैं। मैंने बोला, देखने दो। तो गाइस हम निकल गए आगे शायद धारा के लिए। तो रास्ते में इतना ज़्यादा ट्रैफ़िक हो रहा था, इतना ज़्यादा ट्रैफ़िक, तो हमें यहाँ से गाड़ी को वापस मोड़ना पड़ा।
तो गाइस हम यहाँ पे छः सात घंटे तक का इंतज़ार नहीं कर सकते क्योंकि इंतज़ार करते तो यहाँ पे अंधेरा हो जाता, इतनी ज़्यादा, इतना ज़्यादा ट्रैफ़िक हो रहा था, बहुत ही ज़्यादा।
और
तो हम निकल गए मालदेव।
गाइस हम यहाँ से निकल चुके थे मालदेवता और मालदेवता पहुँचने के बाद हमें कुछ इस तरीके का सीन दिखाई पड़ा। यहाँ पे टिड्डियों की इतनी सारी भीड़ इकट्ठा हो रखी थी और यहाँ पे पानी भी बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था और ज़्यादा पानी नहीं था, थोड़ा बहुत ही पानी था। तो इसमें भी बहुत लोग इसी में स्नान कर रहे थे, नहा धो रहे थे। तो ये ये पानी तो गंदा हो चुका था और मैंने नहाया बिल्कुल भी नहीं। कुछ देर मुँह सुजा के बैठी और पैरों को जाके पानी में भिगोया। और यहाँ पे गाइस मुझे छोटी छोटी प्यारी प्यारी मच्छियाँ देखने के लिए मिली, जो मैंने एक ग्लास लिया और ग्लास के ज़रिए मैंने एक बोतल में पकड़ पकड़ के सारी मच्छियों को इकट्ठा किया। तो इसमें पता नहीं आप लोगों को दिखाई दे रही होंगी या नहीं, पर इसमें छोटी छोटी बहुत प्यारी प्यारी मच्छियाँ मैंने पकड़ी और इनको मैं घर लेके आई <laughs> और इतनी ज़्यादा खुश हो रही थी। और घर आते समय मैंने रास्ते में थोड़ा गाना वीडियो बनाया गाने का और गाना गाते गाते मैं घर पहुँची। आप देख सकते हैं। और हमने बहुत मस्ती करी, कुछ ज़्यादा तो ख़ास नहीं था क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ है, अगर नहाते तो और भी ज़्यादा अच्छा रहता। तो यहाँ पे गाना गुना गाया और घर के लिए निकल गए। और निकलने के बाद मैं अपने रूम पे पहुँची और क्या बोलते हैं, मच्छी को मैंने धुला, एक कटोरे में निकाला, धुला, छन्नी से छाना और मैंने एक थाली में रखा। इतनी छोटी छोटी प्यारी प्यारी मच्छियाँ देखने के लिए और अंडे को काटा और अंडे को मैंने ऑमलेट की तरह बनाया। देख सकते हैं ये मेरा बनाने का तरीका कुछ अलग ही है गाइस, आप देख सकते हैं ये क्या बन के तैयार होता है। तो गाइस मैंने इसमें बटर डाला तवे पे और मैंने इन छोटी छोटी मच्छियों को तवे पे फ्राई किया।
मच्छियों को फ्राई किया। तो गाइस आप लोग प्लीज़ गाली मत देना क्योंकि मैंने कई सालों से मच्छी नहीं खाई थी तो मेरा मच्छी खाने का बहुत मन था, इसलिए मैं मच्छी पकड़ के लाई और मैंने बनाया। मेरे से छोड़ा नहीं गया और मैं खा गई। और मैं इन मच्छियों को ब्रेड में लगा के खा गई हूँ, तो गाली मत देना प्लीज़।
यहाँ पे मैंने ऑमलेट बनाना स्टार्ट किया और ऑमलेट एक साइड से पक चुका था तो दूसरी साइड से मैंने ब्रेड को इसके ऊपर लगाया और अच्छी तरह तरह से पकाने के बाद मैंने दूसरा ब्रेड उठा के इसके ऊपर रख दिया और बीच में मैंने मच्छियों को, अभी देखना, बीच में मैंने मच्छियों को, ये ऐसा दिख रहा है, ऐसा लग रहा है पता नहीं क्या है, मच्छ मधुमक्खी की तरह लग रही है और मैंने मच्छियों को बीच में डाला, थोड़ा इनका स्वाद आ गया। तो गाइस मैंने बना दिया ये मच्छी ब्रेड sandwich और मैंने इसको खाने के लिए प्लेट में लगाया <laughs> और खाने के बाद इसका स्वाद देखना, वाह क्या गजब का स्वाद था।